रुचिरा भाग तीन रुचिरा तृतियो भागह अश्टम वर्गाय संस्कृत पाठ्य पुस्तकम प्रिष्ठ संख्या एक्सो साथ परिशिष्टम संधिही पूर्व पदस्य अंतिम वर्णेन समम उत्तर पदस्य पूर्व वर्णस्य मेलनेन यत परिवर्तनम भवति तत संधिह इति यथा विद्या जमा आलयह विद्यालयह एवमेव यदि जमा अपि यद्यपि कविजमा इंद्रह कवींद्रह समान्यतह संधिह त्रिविधह तद्यथा क स्वर संधिह अच संधिह वा ख व्यंजन संधिह हल संधिह वा ग विसर्ग संधिह क स्वर संधिह स्वर वर्नेनसह स्वर वर्नस्य मेलनं स्वर संधिह कत्यते संस्कृत अभाशायाम स्वीकृताह स्वर वर्नाह इमे संति अ, आ, इ, ई, उ, उ, री, ल्री, ल्री, ए, अई, ओ, आउ स्वर संधिह व एतेशाम परस्पर मेलनं भवति अत्रकेचित विशिष्टाह संधयह उलेखनियाह पहली दीर्ग संधिह अ, इ, उ, री, हरस्वे भ्यो दीर्गे भ्यो वेति वर्ने भ्यह परम अ, इ, उ, री, वेति स्वरह दीर्गाह वा वर्नाह भवंति चेत तयोह मेलनेन दीर्गाह भवति एतत्कृते सूत्रम वर्तते अकह सवर्ने दीर्गाह उदाहरनानी मुर जमा अरिह मुरारिह पाठ जमा आरंभह पाठारंभह दक्षिन जमा अयनम दक्षिनायनम स्वराज्य जमा आंदोलनम स्वराज्यांदोलनम कवी जमा इंद्रह कवींद्रह प्रिष्ठ संख्या एक सो आठ वद्धू जमा उदयाह, वद्धूदयाह, पित्त्री जमा रिनम्, पित्त्रीरिणम् ए तत्करिटे सामाण्यञ्यझ प्रक्रिया अपिप्रदीयते तत्क्कलू अ जमा अ, आ जमा आ आ, आ जमा आ IJ AmaEy UJ AmaU UJ AmaU UJ AmaU UJ AmaU UJ AmaU री जमा री ल्री जमा ल्री दूसरी संधी यन संधी इ उ री ल्री वेति वर्णस्य पश्चात भिन स्वर वर्णभवती चेत इ उ री ल्री इत्ये शाम स्थाने क्रमशह य व र ल आदेशह भवती एतत क्रिते सूत्रम वर्तते इको यन ची उदाहर नानी यदि जमा अपी यद्यपी मधु जमा अरीह मध्ध्वरीह वधु जमा आगमनम वध्वा आगमनम पित्री जमा आदेशह ल्री जमा आक्रिते हैं लाक्रिती ही एतत क्रिते सामान्य प्रक्रिया इत्थम वर्तते इ ई जमा अ आ उ उ उ रि ल्री ए आई ओ आउ य उ जमा आ आ आ ई ई रि ल्री ए आई ओ आउ वध्वा रि रि जमा आ आ ए ई उ उ रि ल्री ए आई ओ आउ र ल्री जमा आ आ ई ई उ उ उ रि रि जमा प्रिष्ठ संख्या एक्सो नो तीसरी संधी गुण संधी ही अ आ इत्यनयोह पश्चात इ उरी वेति वर्नह आगच्छती चे क्रमशह ए ओ अर अल वाभवती सूत्रम वर्तते आद गुणह उदाहरणानी देव जमा इंद्रह देव जमा ईशह पर जमा ओपकारह एक जमा उनह महा जमा उर्मिह देव जमा रुषिह तव जमा ल्रिकारह तवल कारह सामानिय प्राक्रिया इत्थम वर्तते अ अथवा आ जमा ई ई ए अ अथवा आ जमा उ उ ओ अ अथवा आ जमा री अर अ अथवा आ जमा ल्री अल चोथी संधी व्रिधी संधी अ अथवा आ इत्यनयोह पश्चात ए अथवा आ ओ अथवा आउ वेती वर्नह आगच्छती चे क्रमशह आई अउवा भवती सुत्रम वर्तते व्रिधी रे येची उधा हरणानी एक जमा एकम एक एकम देव जमा एश्वर्यम गंगा जमा ओघह महा जमा ओशधी हे सामानिय प्रक्रिया इत्थम वर्तते अ अथवा आ जमा ए अई अई अ अथवा आ जमा ओउव पाचवी संधी अयादी संधी ए अई ओ आउव वेती वर्नस्य पश्चात कोपी स्वर वर्नह आगच्छती चेत तत्स्थाने क्रमशह अय आय अव आव वा आदेशह भवती सूत्रम वर्तते एचोय वाया वह उधा हरणानी ने जमा अनम नयनम गय जमा अकह पो जमा अनम पावनम पाव जमा अकह पावकह ए तत्कृते सामान्य प्रक्रिया इथमस्ती ए जमा स्वर वर्नाह आय जमा स्वर वर्नाह आय ओ जमा स्वर वर्नाह आवल प्रिष्ठ संख्या 110 कारकम वाक्ये क्रियायाह सद्यह अन्वयह येन पदेन शब्देन वा सह भवति तत पदम कारकम भवति कारकाना मर्थम प्रकाशयितुम येशाम प्रत्ययानाम सम्योजनम शब्दईह सह भवति ते प्रत्ययाह कारक विभक्तयह भवन्ति सामान्यतह विभक्तिह द्विविधा प्रतमा कारक विभक्तिह द्वितियाच उपपद विभक्तिह कारक विभक्तिह उपपद विभक्ति ही पदम आश्रित्य या विभक्ति है सा उपपद विभक्ति है यथा गुरवे नमाह अत्र नमाह इति पदस्य प्रयोगेण चतुर्थी विभक्ति है अभीतह ग्रामम अभीतह पर्वताह संति परितह ग्रामम परितह उध्या नमस्ति उभयतह विद्यालायम उभयतह पुष्पवाटिका सर्वतह पुष्पवाटिकाम सर्वतह विक्षाह संति सह शशांकेन सह रोहिनी ग्रिहम गतवती साकम मया साकम त्वम गच्चसे समम त्वयासमम अहमगच्चामी सार्धम प्रधान मंत्रिना सार्धम मंत्रिनः अपिगतवंतह अलम अलम विवादेन अलम श्रमेन रामह रावनाय अलम नमह गुरवे नमह स्वाह स्वधा पित्रिभ्यः स्वधा वशट देवतायई वशट सो ग्यारह उपसर्गह धातोह पूर्वं उपसर्गान्योजयित्व वयं नूतनक्रियापदानां निर्मानं कुर्मह उपसर्गाह साधारनतः द्वाविंशतिहि संख्यकाह संति तद्य था प्रपरापसम अनू अव निर्णिस दुल दुस वी आंग नी अधि अपि आति सू उत अभि प्रति परि उप उपसर्ग योगेन धात्वर्थाह क्वचित परिवर्थते अतः कत्यते उपसर्गेन धात्वर्थो बलाद न्यत्रनीयते विहारहार संहार प्रहार परिहारवत यधा वी जमाहरी संहरती उप जमाहरी परिहरती परिहरती प्रिष्ठ संख्या 112 प्रत्ययः उच्यते प्रकृतिरियम द्विविधा तद्यथा धातुह प्रातिपदिकम्च एवं धातोह प्रातिपदिकाच अनन्तरम यह वर्नह प्रयुज्यते सह प्रत्ययः भवती यथा रामह इती शब्दे राम प्रतिपादकह अस्ति विसर्गह सुच प्रत्ययो वर्तते तथा इव पठित्व इते शब्दे पठ इती धातुह वर्तते क्त्वाच प्रत्ययः इती प्रत्ययाह पंच विधाह भवन्ते तद्यथा विभक्तिह क्रिप तद्धितह स्त्री प्रत्ययः धात्व वयवश्च पत्र इमे प्रत्ययाह अपि अवबोधनियाह क विभक्तिहि धातु नाम अनंतरम ति तह ती प्रभृतययः प्रत्ययाह प्राति पदिकानम्च अनंतरम सु अव जस्ट प्रभृतययः प्रत्ययाह विभक्ति प्रत्ययाह भवन्ति यथा राम जमा सु रामह प्राति पदिकेन निश्पन्नह गम जमाति गच्छति धातु भी निश्पन्नह पठ जमांति पठन्ति धातु भी निश्पन्नह ख क्रित धातो पश्चात प्रयुक्ताह प्रत्ययाह क्रिक प्रत्ययाह भवंति यथा पठ जमा लिउत पठनम ग तद्धितह संग्यायाह सर्व नामनस्च पश्चात प्रयुक्ताह प्रत्ययाह तद्धिताह भवंति यथा शिव जमा अन्त। शैवाह ग स्थ्री प्रत्ययाह पुंगलिंग शब्दान स्थ्री लिंगेशु परिवर्तितुं ये प्रत्ययाह प्रयोगे व्यवहरीयंते ते स्थ्री प्रत्ययाह संति यथा चतुर जमा टाप दात्री जमा नीप दात्री न धात्व वयवह धातोह विभत्तेश्च मध्ये सन शप निच प्रभृतयह प्रत्ययाह धात्व वयवाह भवंति यथा पठ जमा निच जमा तिप पाठयती अंगल भाशायाम प्रत्ययह इते शब्दस्य कृते सफिक्स इते शब्दोवर्तते केचन प्रमुखाह व्याव हारिकाश्च प्रत्ययाह संति क्त्वा तुमुन, शत्रि, शानच, तव्यत, अनियर, क्त, तवतु, घाय, टाप, लिउट, निच, लियप, इत्यादयह क्त्वा गम जमा क्त्वा गत्वा अर्थात जाकर पठ जमा क्त्वा पठित्वा अर्थात पढकर हस जमा क्त्वा हसित्वा अर्थात हसकर वाक्य प्रयोग हवर्तते अहम पुस्तकम पठित्वा ग्रिहम गमिश्यामी प्रत्यय लियप परी जमा त्यज जमा लियप परी त्यज अर्थात छोड कर वी जमा हस जमा लियप वी हस्य अर्थात हसकर उप जमा गम जमा लियप उप गम्य अर्थात समीप जाकर वाक्य प्रयोग हवर्तते श्यामह ग्रिहम परित्यज्य वनम गतवान तुमुन प्रत्यय नी जमा तुमुन ने तुम अर्थात लाने के लिए गम जमा तुमुन गन तुम अर्थात जाने के लिए पठ जमा तुमुन पठी तुम अर्थात पढ़ने के लिए चल जमा तुमुल चली तुम अर्थात चलने के लिए वाक्य प्रयोगह वर्तते लता पुस्तकम पठितुम पुस्तकालयम गच्छते तथा इवद अहम हलम नेतुम आपणम गमिश्यामी प्रिष्ठ संख्या 114 शब्द रूपाणी सर्वनाम शब्द अस्मद विभक्ति और वचन क्रम में यहां कुछ शब्दों के रूप दिये जा रहे हैं साथ विभक्ति और तीनों वचन को ध्यान से सुने प्रथमा अहम आवाम वयम द्वितिया माम अथवा मा आवाम अथवा नौ अस्मान अथवा नह त्रितिया मया आवाब्याम अस्माभे चतुर्थी महियम अथवा मे आवाब्याम अथवा नौ अस्मभ्यम अथवा नह पंचमी, मत आवाभ्याम अस्मत, शष्ठी, मम अथवा मे, आवयोह अथवा नौ, अस्माकम अथवा नह, सब्तमी, मै आवयोह अस्मासु युष्मद प्रथमा विभक्ति त्वम युवाम यूयम द्वितिया त्वाम अथवा त्वा युवाम अथवा वाम, युष्मान अथवा वःद त्रितिया त्वया युवाभ्याम युश्माभे चतुर्थी तुब्यम अथवाते युवाभ्याम अथवावाम युश्मभ्याम अथवावः पंचमी विभक्ती त्वत युवाभ्याम युश्मत शेश्ठी तब अधवा ते, युवयोह अधवा वाम, युश्माकम अधवा वह सब्तमे त्वै युवयोह युश्मासू प्रिष्ठ संख्या एकसो पंद्रह यत पुल्लिंगे प्रथमा विभक्ति यह यौ ये द्वितिया यम यौ यान त्रिदिया येन याभ्याम यह चतुर्थी यस्मय याभ्याम येभ्य पंचमी यस्माक याभ्याम येभ्य शेष्ठी यस्य ययोह येशाम सब्तमी यस्मिन ययोह येशू स्त्रिलिंगे प्रथमा विभक्ति या, ये, याह द्वितिया याम, ये, याह तृतिया यया, याभ्याम, याभि चतुर्थी यस्यय, याभ्याम, याभ्यह पंचमी यस्याह, याभ्याम, याभ्यह शेश्थी यस्याह, ययोह, यासाम सब्तमी यस्याम, ययोह यासु प्रिष्ठ संख्या 116 नपुन्सक लिंगे प्रथमा विभक्ती यत ये यानि द्वितिया यत ये यानि द्रितिया येन याभ्याम यह चतुर्थी यस्मय याभ्याम येभ्या यस्मात याभ्याम येभ्या यस्य ययोह येशाम यस्मिन ययोह येशु इदम पुल्लिंगे प्रथमा विभक्ती अयम इमव इमे द्वितिया इमम अथवा एनम इमव अथवा एनव इमान अथवा एनान त्रितिया अनेन अथवा एनेन आभ्याम येभि चतुर्थी अस्मय आभ्याम येभ्या पंचमे अस्मात आभ्याम येभ्या शश्थी अस्य अनयोह अथवा एनयोह एशाम सप्तमे अस्मिन अनयोह अथवा एनयोह एशु प्रिष्ठ संख्या एक्सो सत्रह स्त्रीलिंगे प्रथमा विभक्ति इम इमे इमाह द्वितिया इमाम इमे इमाह त्रितिया अनया आभ्याम आभि चतुर्थी अस्याई आभ्याम आभ्य पंचमे अस्याह आभ्याम आभ्य शेष्ठी अस्याह अनयोह आसाम सप्तमी अस्याम अनयोह आसु नपुन्सग लिंगे प्रथमा विभक्ती इदम इमे इमानी द्वितिया इदम अथवा एनत इमे अथवा एने इमानी अथवा एनानी चतूर्थी असमय आभ्याम एभ्या पंचमी अस्मात आभ्याम एभ्या शेष्ठी अस्या अनयोह आथवा एनयोह एशाम सप्तमी अस्मिन अनयोह अधवा एनयोह एशुत। सर्वनाम शब्दानाम संबोधने रूपाणी नभवन्थी। प्रिष्ठ संख्या एक सो अठारह। रिकारांत स्त्रिलिंगह। मात्री अर्थात माता प्रथमा विभक्ति। माता मातरव मातरह द्वितिया विभक्ति मातरम मातरव मात्रिह तृतिया मात्रा मात्रिभ्याम मात्रिभि चतुर्थी मात्रे मात्रिभ्याम मात्रिभ्यह पंचमी मातोह मात्रिभ्याम मात्रिभ्यह शेश्ठी मातोह मात्रोह मात्रिणाम सप्तमी मातरे, मात्रोह, मात्रिशु, संबोधन, हे मातरह, हे मातरो, हे मातरह स्वस्री, अर्थात, बहन, प्रथमा विभक्ति स्वसा, स्वसारव, स्वसारह द्वितिया, स्वसारम, स्वसारव, स्वस्रीह तृतिया, स्वस्रा, स्वस्रिभ्याम, स्वस्रिभि चतूर्थी, स्वस्रे, स्वस्रिभ्याम, स्वस्रिभ्यह पंचमी, स्वसुह, स्वस्रिभ्याम, स्वस्रिभ्यह सब्तमी संबोधन प्रिष्ठ संख्या 119 नकारांत पुलिंगह राजन अर्थात राजा प्रथमा विभक्ति राजा राजानव राजानः द्वितिया राजानम राजानव राज्याह त्रितिया राज्या राजब्याम राजभि चतूर्थी राज्ये राजब्याम राजब्याह पंचमी राज्याह राजब्याम राजब्याह शेश्ठी संबोधन प्रिष्ठ संख्या 120 धातु रूपाणी यहां कुछ उपयोगी धातुओं के रूप लकारों में दिये जा रहे हैं इसके साथ ही तीनों पुरुष और तीनों वचनों में इनके रूप सुने जा सकते हैं प्रथम पुरुषह खादति खादतह खादंति मध्यम पुरुषह खादसि खादतह खादतह उत्ताम पुरुषह खादामि, खादावह, खादामह लिरट लकारह अर्थाथ भविष्यत्कालह प्रधम पूरुशह खादिश्यती, खादिश्यतह, खादिश्यंती मद्यम पूरुशह खादिश्यासी, खादिश्याथाह, खादिश्याथा उत्तम पोरुशह खादिश्यामी, खादिश्यावह, खादिश्यामह लंगलाकारह, अर्थात अतीतकालह प्रथम पूरुशह अखादत अखादताम अखादन मध्यम पूरुशह अखादह अखादतम अखादत उत्तम पूरुशह अखादम अखादाव अखादाम लोट लकारह, अर्थात अनुज्या, या, आदेशह, प्रथम पुरुषह खादतु, खादतां, खादंतु मध्यम पुरुषह उत्तम पुरुषह खादानी, खादाव, खादाम विधिलिंग लगा रह, अर्थार्थ विधि या संभावना, प्रथमकुरुशः मध्यमकुरुशः खादेह, खादेतं, खादेत, उत्तम पुरुशह, खादेयं, खादेव, खादेमा, एवमेव, धाव, खेल, गम, अर्थात गच्च, पट, रक्ष, भ्रम, पा, अर्थात पिब, हस, मिल, प्रिष्ठ संख्या, एक्सो, इकीस, इश, अर्थात इच्चा करना, लट लगारह, अर्थात वर्तमान कालह, प्रथम पुरुशह, इच्छते, इच्छतह, इच्छंति, मध्यम पुरुशह, इच्छसे, इच्छतह, इच्छतह, उत्तम पुरुशह, इच्छामी, लिरिट लकारह अर्थात भविष्यतकालह प्रथम गुरुशह एशिश्यतह एशिश्यंति मध्यम गुरुशह एशिश्यसे एशिश्यतह एशिश्यतह उत्तम गुरुशह एशिश्यामि एशिश्यावह एशिश्यामह लंग लकारह अर्थात अतीतकालह प्रथम पुरुषह अईच्छत अईच्छताम अईच्छन मध्यम पुरुषह अईच्छतम अईच्छत उत्तम पुरुषह अईच्छम अईच्छाव अईच्छाम लोट लका रह अर्थात अनुज्या या आदेशह प्रथम पुरुशह इच्छतु इच्छताम इच्छंतु मध्यम पुरुशह इच्छ इच्छतम इच्छता उत्तम पुरुशह इच्छानि इच्छाव इच्छाम विधिलिंग लका रह अर्थात विधि या संभावना प्रथम पुरुशह इच्छेत इच्छेताम इच्छेयुः मध्यम पुरुशह इच्छेह इच्छेतम इच्छेत उत्तम पुरुशह इच्छेयम इच्छेव इच्छेम प्रिष्ठ संख्या 122 संख्या वाचकाह शब्दाह वाईस संख्या वाचकाह शब्दाह एकपंचाशत्त हशतम्यावत यहाँ पर संख्याई दी जा रही है 51 से 100 तक 51 एकपंचाशत्त बावन द्वापंचाशत् अथवा द्विपंचाशत् त्रिपन ट्रयपंचाशत अधवा त्रिपंचाशत जोवन चतुपंचाशत पच्पन पंच पंचाशत 57 57 58 59 आपचाशत् अथवा अश्ट पचाशत् उन्सठ्थ नवपचाशत् अथवा एकोण शस्टि है। 60, 61, 62, 62, 63, 63, 64, 64, 65, 65, 65, 66, 66, 67, 68, 66, अधवा, 68, 69, 66, अधवा, एकोन सप्तति, सत्तर, सप्तति, इकहत्तर, एक सप्तति, बहत्तर, द्वा सप्तति, अधवा, द्विसप्तति, प्रिष्ठ संख्या, एक सो तेईस, तिहत्तर, द्वा, द्वा, द्रयास सप्तति, जोहत्तर, जातुस सप्तति, पचहत्तर, पँच सप्तति, चिहत्तर, शट सप्तति है, सतत्तर, सप्त सप्तति है, अठत्तर, अश्टा सप्तति है, अधवा अश्ट सप्तति है, उनासी, नव सप्तति है, अधवा एको नाशीति है, 81 82 83 84 85 86 87 87 88 89 90 91 91 91 92 92 92 92 93 93 93 94 94 94 95 95 95 96 97 97 98 98 99 99 99 99 99 99 99 99 98 99 99 95 99 99 99 99 99 झाल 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 झाल